आज भी हान केही इस तो पड़े जो पड़े पची बोलू बोलू लागे मला है हमरो पुस्ता का रा हमरो पुस्ता बंदा पचिल्लो पुस्ता का रा त्यो बंदा पचिल्लो पुस्ता का प्रिय गायक अरोन थापा का समझना सरुभक्तली कोरे का रहेचन आज़को नया पत्रिकामा मन मा फेता परने नहीं भयो यो मन जसे मरने नहीं भयो जती माया लाए बड़ी जती कसम खाए बड़ी निष्टुरी ने बातो लागदा आखा तरी गए पशे मन मा फेता परने नहीं भयो मियो मन जसे मरने नहीं भयो मा वाचन गरना चाहांचू सरुभक्त का सब धरू I want to narrate this मले थाचा जानी रमाय रिकोर्डिंग गरी राखे कुछू योकुनी उपी उपता ठाउ हाई न वरी परी हल्लाचा गाडी योर वाली चली राखे कुछ रा बेला बखात मा हावाई जाज आमरो माथी वाट वुडचा मले थाचा जानी आमरो माईकली कती समात्चा समात्ताई न कती डिस्टर्ब हुन्चा हुदै न तर मायो भाचन गरना चाहांचू आखिर दुनिया भने कई बादा बिरोधर को बीच मा गाडी बरनो लाइव पाट जो आई स्वरुबग्ताई का सम्तारू पाट जो आई स्वरुबग्ताई का सम्तारू आफनो बाबा को निधन पची जीवन आराम मगरे कोले अरुन को करतब्य परिवार चलाउनू थिव आयार्जन गरनू थिव बैनियार को बिया भाई सके को थिव तर उनको कादमा बुडियामा भाई, स्रीमती रचोरिको जीमेवारी बाकी थि अरुन कस्ता थिये बनी उनी कादमा गितार बोक न जान्द थि पारिवारीक जीमेवारी बोक न जान नहीं न थि अरुन था पास सपयको ओ हिरदेश पर गरनी खालका किट गाउनन सक्ते तर अड़ह झागिर खाना सक्तरे अन्ते पुनी स्वतन्तर ब्यवसाय गरना सकते हैं ते रविदेश का चर्चित गाय गाय काले जहीं गीते ही मात्र गायर लाखां करोणों कमाना सकेने अवस्ता पेंधियें कोईले काय मा स्वत्चो और उनले गाय का गीत हरु मा दे कुँंचाय गीत लाइ ही उत्क्रिष्ट मानने सर्वस्त पनने सन 2003 मा BBC ले एक से 65 देश का पांच लाग मानी सरु बीजगरे को सर्वेक्षर मा उनले गायको रितु हरु मा तीमी हरियाली वसंता उभने गीत विश्चो का दस लोग प्रे रोमांचिक गीत हरु मा साथो नमर मा परेको थे राजिंदर रिजाल का सबदर राम धापको संगीत मा उनले गायको यो गीत साच Śके सुंदर चा तर माले अरुनले गायका अधीकांस गीत उत्तिके सुंदर लाग सा्न जत्ति उनका कयों रोमांटिक गीत हरु कालंतर मा किर्थिपूर मा उच्चे सिक्षा हासिल गरे रभिक्रम जागिर मा लागे मत्य तिके पोखरा फरके तेस पचे अरोंड सी था कोईले बेट पाये ना अरोंडे गीत गाये को, दुर्वेशन मा लाये को, पकरा उपरे को, बिर्यामी भये को और अलपायूमा मृत्यु भयको खबररों आई रहे उनको मृत्यु मेरो लागी एक साथिको मृत्य थिऊ उनका प्रसंसकर को लागी एक अदितेय प्रतिभा को मृत्य थिऊ बिक्रम्रमा और उनले बाचे को पचिल जीवन बारे असंतोस पुर्वा कुरा गरती हो तर साथी को नाताले असामा एक मिर्त्युले दुखी पनी उन्थ्यू जीवन मा कईले काई मा तीसको दसक तीर फरकेर हेरचू अरुन उनका आमा बाबा, भायरू, बैनी हरु सितको चो परिपूर्ण परिवार मेरो आखागाडी पर्तेक्षे होंच अरुन सितका भेडगाढरू सम्झझचू उनले जटी माया लाय पनी जटी कसम खाय पनी पहिलो पटक संगीत पत्य करेको राच सम्झचू उनि लोग प्रियभयको सम्झचू उनले मीठ़ सितकरने जोग सरू सम्झचू पहले अरूर हामी माज छाइनन जती माय लाय पनी जती कसम खाय पनी इसका रचनाकार विनोद गउचन पनी अग्यात महाराई सके एक पल्ट विनोद ले मलाई लेक साइड में उटर होटेल खले को चुआ ही बने सुचना जिये का थि में ले होटेल को नाम के हो भनी स्वद्दाउन ले भने का थिये Once upon a time पहले मास सुदेच अरूर विनोच सितको मित्रता Once upon a time का ही रहेच साचा ही नही के ती दिन हरू हामले भाचे का थियो वा थेनू जस्तो लागचा अब समय इस्ते ही रहेच सेतीको सेतो पानी जये निरंतर भगी रहनी अनि बालवा जये कटी समझाना हरू पनी साच साथे भगाई रहनी तर जतीने पानी भगे पनी सेती खोला मा पानी भगना छोड़े को छै न जतीने समझाना हरू भगे पनी रित्ती सके का छै न Once upon a time और उनले गाय कथे कतेई टाळा तिमी भाठ पुगे बहनी कलपेरन बसनू ठूलोच संसार हजार चन मोटू आफै महाराई बर्बाद नहोनू कतेई टाळा तिमी भाठ पुगे बहनी कलपेरन बसनू झाल